Good morning friends, कैसे हैं आप सब? तो it's the fourth day of our Spiti trip और कल हम Spello में रुके थे और वहाँ से अभी हम निकले हैं अपनी आज की जर्नी के लिए। तो सबसे पहला स्टॉप हमारा रहेगा Nako में और उसके बाद हम जाएंगे ताबो। Let's see कहाँ तक पहुँच पाते हैं। So it's approximately nine o'clock जब हम ब्रेकफास्ट करके निकले हैं। So let's follow our journey. वो देखिए सामने घर दिखने शुरू हो गए हैं और बीच पहाड़ी में देखिए छोटा सा खेत रेक्टेंगुलर शेप का। ये इंडिया है साहब, यहाँ कुछ भी हो सकता है। तो ये देखिए इग्लूज आर्मी ऑफिसर्स के लिए, क्योंकि यहाँ काफ़ी ठंड होती है। Wow, so this is the doubling bridge और यहाँ पे हमारी होगी अब चेकिंग और एंट्री। और ये है आपका व्यू। रिवर आपको हमेशा साइड में बहती मिलेगी। इस टाइम धूप है लेकिन आज का दिन थोड़ा ठंडा रहेगा। हम अप्रॉक्सीमेट जो थ्री डेज़ है वो हमने समर में बिताए हैं, यानी कि आपको समर क्लॉथ्स लेके आने हैं। और उसके बाद यहाँ का जो आगे का रूट रहेगा वो थोड़ा सा ठंडा रहेगा, चिल्ड रहेगा। तो उस हिसाब से आप दोनों तरह के कपड़े लेकर आइएगा। फ्रेंड्स, यहाँ से आते हुए हम पहुँचे हैं ब्रिज पे। This is called Sangam Khab bridge और यहाँ पे इसका ढाबा भी बना हुआ है। और इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे संगम होता है। संगम किसका? दो नदियों का। आपको दिखाती हूँ दो नदियाँ। अभी तक हमने जितना भी रास्ता ट्रैवल किया है तो वहाँ पे हम सतलुज रिवर के साथ साथ चल रहे थे, लेकिन अब आगे काजा के रास्ते में हमें मिलेगी स्पीति रिवर, क्योंकि हम स्पीति में एंटर होने जा रहे हैं। तो यहाँ पे एग्जैक्टली देखिए ये सतलुज रिवर का पानी और ये है स्पीति रिवर का पानी। ये वाला पानी थोड़ा क्लीन है, काफ़ी क्लीन है, और सतलुज का थोड़ा सा मिट्टी वाला। ये देखिए इस ब्रिज के जहाँ वन साइड पे दोनों रिवर्स मिलती हुई दिख रही है, वहीं ब्रिज के दूसरी साइड से हमें सिर्फ सतलुज रिवर का पानी मिल रहा है। जहाँ दिलों के संगम होते हैं, आज हमने नदियों के संगम होते देखे हैं। और बहुत ही सुहानी हवा चल रही है। आप देख सकते हैं कि हवा कितनी तेज है। तो इस टाइम हमारी क्या हालत हो रही होगी।
So my partner is there. तो इस रूट पे जब आए तो थोड़ा विंटर्स के कपड़े लेकर आइए, क्योंकि हवा सच में बहुत ठंडी है। देखिए जरा सामने, तो हमें उन रोड्स पे जाना है। See the height. अरे यहाँ तो साइकिलिस्ट भी मिल गए हमें, क्या बात है। हाइट देखिए रोड्स की, और यहाँ पे साइकिल चलाना, वाओ, ये भी एक अलग ही एक्सपीरियंस होगा। अभी तक रोड काफ़ी मक्खन चल रही है। तो बारिश के दिनों में यहाँ पे पत्थर गिरना स्वाभाविक है, क्योंकि आप पहाड़ देख सकते हैं ऊपर काफ़ी पत्थर हैं। तो बारिश के दिनों में आना अवॉइड ही करें तो अच्छा होगा। यहाँ देखिए पहाड़ों के कलर्स थोड़े चेंज हो चुके हैं, वाइटिश वाइटिश पहाड़।
हाँ, ज्वाला
और यहाँ गाड़ी पार्क हुई है और कच्चा रास्ता है थोड़ा। यहाँ जो आपको स्टेयर्स दिखाई दे रही है, यहाँ से हमें नीचे जाना है लेक की तरफ। तो चलिए चलते हैं। तो ये स्टेयर्स जा रही हैं और उधर आगे हमें लेक दिखाई भी दे रही है।
Lake between the mountain.
तो ये है लेक, बोट्स यहाँ पे हैं और आप बोटिंग का मज़ा ले सकते हैं और सामने पहाड़ों का व्यू आएगा। तो ये है व्यू Nako लेक का।
तो ये है Nako व्यू, जिसके लिए हम ट्रैकिंग करते हुए आ रहे हैं। चलिए चलते हैं आगे। तो हम पहुंच चुके हैं Nako व्यू पॉइंट पे। I love Nako, wooden work किया हुआ है, बहुत ही सुंदर। और इसके पीछे आप देख सकते हैं लेक व्यू आ रहा है और पूरा Nako विलेज आपको दिखाई देगा। पीछे वो रोड दिखाई दे रही है बाईपास जहाँ से हम आए हैं, और पीछे पहाड़ों का व्यू आप देख सकते हैं। और हवा बहुत ही ठंडी और क्लीन। यहाँ पे आगे एक मंदिर है जहाँ पे प्रेग्नेंट लेडीज़ का जाना अलाउड नहीं है, तो यहाँ पे आप आके फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद हम वापस जाएंगे मोनेस्ट्री की तरफ। Nako में एक मोनेस्ट्री है तो वहाँ चलते हैं। सो प्लीज़ गाइस, जब भी यहाँ आए तो इसको टच मत कीजिएगा क्योंकि ये ब्रेकेबल है। सिर्फ पत्थरों के साथ इसको थोड़ा सा सपोर्ट दिया गया है, तो इसलिए इसको टच मत कीजिएगा, थोड़ा दूर से ही फ़ोटो क्लिक कीजिएगा। और Nako विलेज वालों ने स्पेशली मेंशन किया है कि आप अपनी पिक्चर यहाँ पे क्लिक कीजिए और उनको इंस्टा और एफ बी पे टैग कीजिए। तो ये है Nako की मोनेस्ट्री। तो ये सामने है ओल्ड मोनेस्ट्री, हम वहाँ पे जाएंगे। और अभी यहाँ काम चल रहा है। ये न्यू मोनेस्ट्री है जो कि अभी बंद है। पार्किंग की आपको फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाएगी। तो कक्ष के भीतर आपको कोई भी प्रतिमा स्थापित नहीं मिलेगी, लेकिन इसकी सारी दीवारों के ऊपर बौद्ध देवी देवताओं के चित्र होंगे। अंदर जाते ही सबसे पहले पाकशाला आएगी और उसके बाद यहाँ पे आएगी करजुंड। तो ये है ओल्ड मोनेस्ट्री और ये सामने है न्यू मोनेस्ट्री। आप लामास को कह के इनको ओपन करवा के अंदर से देख सकते हैं। फोटोग्राफी अंदर अलाउड नहीं है। लगभग एक हज़ार साल पुरानी है ये मोनेस्ट्री। तो ये आए हैं हम हांगरंग वैली, न्यू मोनेस्ट्री है और यहाँ पर धाम चल रही है क्योंकि यहाँ पर एक मैरिज हुई है।
तो ये है न्यू मोनेस्ट्री, बुद्धा जी की अंदर मूर्ति स्थापित है और यहाँ पे धाम चल रही है। तो हमें भी इस धाम का हिस्सा बनने का मौका मिला। गर्मा गर्म चाय, पूरी और बीच में है सब्जी। तो प्रसाद एंजॉय करते हैं, उसके बाद आगे की ट्रिप पे मिलते हैं आपको।
सो फ्रेंड्स, मेरा बहुत ही मन था काफ़ी टाइम से कि मैं Kinnauri Marriage देखूं, लेकिन वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। लेकिन इस ट्रिप के दौरान वो हमारी तमन्ना भी पूरी हो गई। बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड जो हमें यहाँ पे बारात देखने को मिली, उनकी धाम खाने को मिली, उनका डांस देखने को मिला। सीरियसली मतलब मन इतना खुश हो गया देख के।
तो ये निकल रहे हैं हम Nako से बाहर और इस टाइम हमारे आगे और पीछे काफिला चला हुआ है शादी का, बारात का। पीछे पूरी सीरीज है बारात की गाड़ियों की। रोड काफ़ी ख़राब है आगे ताबो के लिए। तो अभी हम Nako से निकले थे तो ये रोड चांगो तक ख़राब है, तो थोड़ा स्लोली ड्राइव करके आइएगा। तो ये रोड जा रही है चांगो के लिए और वो हमें वहाँ पे नीचे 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 जाना है। रोड्स देखिए ज़रा।
दिखने में बहुत ही डेंजरस लग रही है, देखते हैं कैसा रहता है ट्रैवल। और ये लेफ्ट साइड में देखिए स्पीति रिवर बह रही है। तो ये रास्ते में रोड काफ़ी ख़राब है, तो जब तक ये रास्ता साफ़ नहीं हो जाता हम आगे नहीं जा सकते, तो हमें यहीं कुछ मिनट वेट करना पड़ेगा।
पीछे से काफिला आ रहा है, ऊपर से गाड़ी।
और देखिए वहाँ ऊपर से हम आए हैं, वो गाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं। तो बड़ी देर के बाद अब रोड स्मूथ हुई है। ये उसी शादी का जो काफिला है, हमने सोचा क्यों ना इनको आगे जाने दिया जाए।
और ये साथ में बह रही है स्पीति रिवर। तो आज की वीडियो का हम करते हैं यहीं पे एंड। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम आपको ताबो में। तब तक बने रहिएगा हमारे साथ। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Bye bye.